आज हम पढ़ेंगे Anamalous expansion of water, ठीक है। Anamalous expansion of water में हम वाटर के बिहेवियर को स्टडी करेंगे एट डिफरेंट टेम्परेचर्स। जैसा कि हमने देखा है कि with the rise in temperature volume increase करता है, लेकिन वाटर के केस में ऐसा नहीं होता है। वाटर के केस में ज़ीरो से लेके फोर डिग्री तक वॉल्यूम डिक्रीज करेगा और फिर फोर डिग्री से ऊपर आपका वॉल्यूम इंक्रीज करेगा। जैसा कि आप डायग्राम में देख रहे हो, पहले डिक्रीज किया और फिर उसके बाद इंक्रीज किया। तो ये जो डिफरेंट बिहेवियर, ये आपको अलग सा बिहेवियर ये दिखाता है, इसको हम Anamalous behaviour of water कह देते हैं। अब ये कहता है जो Anamalous behaviour of water है ये बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है survival of sea animals in cold winter. Cold winter में क्या होगा, आपका जो वाटर है वो आइस बन जाएगा, ठीक है। लेकिन ये कहता है कि जब आपका टेम्परेचर धीरे धीरे गिर रहा होगा तो एट फोर डिग्री सेल्सियस जो वाटर आपका है वो हाई डेंसिटी का हो जाएगा और भारी होने की वजह से वो नीचे चला जाएगा और जो नीचे वाला वाटर है जो गर्म है शुरू में वो ऊपर आ जाएगा। अब ये कहता है कि धीरे धीरे ये फिनोमेना चलता रहेगा, ऊपर वाला वाटर नीचे चलता रहेगा और नीचे वाला ऊपर, लेकिन एक स्टेज ऐसी आएगी कि पूरी लेक का वाटर आपका फोर डिग्री सेल्सियस का हो जाएगा। अब उसके बाद जब जो सरफेस वाला वाटर है उसका टेम्परेचर और गिरेगा और उसकी डेंसिटी आपकी डिक्रीज करेगी, ठीक है, क्योंकि मैंने कहा ना कि फोर डिग्री पे डेंसिटी सबसे ज़्यादा है, उससे नीचे अगर टेम्परेचर कर देते हो तो उससे क्या होगा, उसकी डेंसिटी डिक्रीज कर जाएगी। अब फोर डिग्री सेल्सियस से नीचे जो वाटर सरफेस पे है वो आइस बन जाएगा, आइस की डेंसिटी वाटर से कम होती है, ठीक है, इसलिए आइस फ्लोट करना शुरू कर देगा और वो क्या करेगा, एक सरफेस लेयर बना देगा वाटर के ऊपर, और वो लेयर क्या करेगी, जो नीचे वाला टेम्परेचर जो आपका वाटर है उसके टेम्परेचर को और नहीं गिरने देगी, ठीक है, जो टेम्परेचर रहेगा वो उसी को मेंटेन कर देगी। तो मेंटेन करेगी मतलब ऊपर आपके आइस होगी, नीचे आपका वाटर होगा फोर डिग्री सेल्सियस पे। तो इस फोर डिग्री सेल्सियस में जो वाटर है उसके अंदर आपके एक्वेटिक एनिमल क्या करेंगे, सेफ रहेंगे, ठीक है। और बिलो द आइस हम इसको कह सकते हैं कि water animals can remain safe below the ice, ठीक है। तो ये कब है, जब आपका जो आपका वाटर एनोमलस बिहेवियर दिखा रहा है। अदरवाइज क्या होना था, अदरवाइज अगर आपकी आइस ज़्यादा हैवियर होती तो नीचे नीचे आइस जमती आती और पूरा जो लेक है उसमें टोटली आपका आइस हो जाता और जो आपके एक्वाटिक एनिमल है वो सारे उसमें मर जाते, ठीक है। तो ये नेचर का फिनोमेना है, ठीक है। नेचर को आप समझ सकते हो कि किस तरह से नेचर सर्वाइव करता है एक्वाटिक एनिमल्स को। उसके बाद हम बात करेंगे स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी ऑफ या स्पेसिफिक हीट की। तो स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी बड़ा सिंपल सा फिनोमेना है। अगर आप किसी यूनिट मास का टेम्परेचर एक डिग्री बढ़ाना चाहते हो तो जितनी एनर्जी आप उसको दोगे उसका टेम्परेचर एक डिग्री बढ़ाने के लिए उसको नाम दिया जाता है specific heat of that substance. जैसे हम वाटर की बात करें तो वाटर की जो स्पेसिफिक हीट होती है वो होती है 4180 जूल्स पर किलोग्राम पर केल्विन, ठीक है। उसके बाद हम स्पेसिफिक हीट करें जो आपका डिफरेंट डिफरेंट टेम्परेचर्स रहते हैं, जैसे मैं आपको दो अलग-अलग से फिनोमेना इसमें बताता हूँ।
Specific heat of a gas at constant volume, ठीक है। Specific heat of a gas at constant volume का मतलब ये हुआ कि जो सब्सटेंस आ, जिसका टेम्परेचर आप वन डिग्री राइज करना चाहते हो उसके वॉल्यूम में चेंज नहीं आना चाहिए, वॉल्यूम उसका वही रहना चाहिए, ठीक है। तो उसका वॉल्यूम वही रहे और उसका टेम्परेचर एक डिग्री बढ़ जाए, उसके लिए जितनी हीट की रिक्वायरमेंट रहेगी उसको नाम देंगे हम specific heat of gas at constant volume. दूसरा आता है specific heat of gas at constant pressure. इसमें हमने प्रेशर को कांस्टेंट रखना है और सब्सटेंस का टेम्परेचर एक डिग्री बढ़ाना भी है, तो जितनी एनर्जी उस केस में चाहिए उसको नाम देते हैं हम specific heat of gas at constant pressure, ठीक है। अब इसमें इन्होंने कहा कि Cp is greater than Cv, Cp मतलब specific heat at constant pressure, और ये हमेशा ज़्यादा रहेगी specific heat at constant volume के केस में। तो कोई एक गैस अगर हम ले लें तो गैस सिमिलर गैस के लिए, ठीक है, सीपी ज़्यादा होगा और सीवी कम होगा। मतलब अगर आपने उसे उसका प्रेशर कांस्टेंट रखना है तो आपको ज़्यादा हीट देनी पड़ेगी उसका टेम्परेचर बढ़ाने के लिए, और अगर आपने कांस्टेंट वॉल्यूम करना है तो आपको कम हीट देनी पड़ेगी सेम उसका एक डिग्री टेम्परेचर बढ़ाने के लिए उसी गैस का, ठीक है। तो ऐसा क्यों होता है? ऐसा इन्होंने कहा कि जब कांस्टेंट वॉल्यूम होगा तो जो हीट आप दोगे वो सीधा ही उसके टेम्परेचर को इंक्रीज करेगी, and no heat is spent in the expansion of gas, और कोई हीट का जो यूज़ है या हीट लॉस नहीं होगा due to expansion of gas, क्योंकि आपने कांस्टेंट वॉल्यूम रखा है तो गैस एक्सपेंड ही नहीं कर रही है। दूसरे केस में जब कांस्टेंट प्रेशर होगा तो हमें दो तरह से एनर्जी को यूज़ करना पड़ेगा, एक तो इंक्रीज इन इंटरनल एनर्जी और दूसरा उसका जो है वो हीट लॉस होगा due to expansion of gas, क्योंकि इसमें आपने प्रेशर कांस्टेंट रखा है, वॉल्यूम कांस्टेंट नहीं रखा है, तो आपका गैस एक्सपेंड करेगा, ठीक है। गैस एक्सपेंड करेगी तो उससे क्या होगा, आपका हीट लॉस होगा, उसको काम करना पड़ेगा तो कुछ एनर्जी यहाँ लॉस हो जाएगी। इसीलिए कांस्टेंट प्रेशर के केस में हमें ज़्यादा एनर्जी देनी पड़ती है और कांस्टेंट वॉल्यूम के केस में हमें कम एनर्जी देनी पड़ती है सेम एक डिग्री टेम्परेचर को राइज करने के लिए। ये इसका रिलेशन बनता है C P minus C V equal to R, जिसको मेयर्स फॉर्मूला भी हम कहते हैं। ये आप नेक्स्ट यूनिट में पढ़ोगे, वहाँ हम इसको डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे। उसके बाद इसमें टॉपिक आता है latent heat. Latent heat का मतलब होता है कि आपने सब्सटेंस का टेम्परेचर एक डिग्री राइज, सॉरी, सब्सटेंस का टेम्परेचर चेंज नहीं करना है, बल्कि आपने सिर्फ सब्सटेंस को एक स्टेट से दूसरी स्टेट में ले जाना है, ठीक है। तो इस केस में जो एनर्जी रिक्वायर्ड रहेगी किसी एक स्टेट से, जैसे सॉलिड से लिक्विड बनाने के लिए या लिक्विड से गैस बनाने के लिए, without any change in temperature, temperature change नहीं होगा इसमें, ठीक है। मान लो जैसे मैं कहता हूँ कि आइस आपकी जीरो डिग्री पे बनी हुई है, ठीक है। ज़ीरो डिग्री पे ही आप क्या बना देते हो, उसका लिक्विड बना देते हो। तो लिक्विड का टेम्परेचर भी ज़ीरो डिग्री है और जो आपने आइस है उसका टेम्परेचर भी ज़ीरो डिग्री है। तो इस केस में आपने स्टेट तो चेंज कर दी, सॉलिड से लिक्विड तो बना दिया, लेकिन आपका टेम्परेचर उस केस में कैसा रहा, सेम रहा। तो सॉलिड से आइस से लिक्विड बनाने में जो एनर्जी तुम्हें चाहिए रिक्वायर्ड होगी उसको नाम दिया जाएगा latent heat of a substance, ठीक है। तो याद रखना है, change in the energy required to change the state without any change in temperature, उसको नाम देते हैं हम latent heat, ठीक है। इसमें अब हम थोड़ी सी स्टेट के बारे में पढ़ेंगे। जैसे आपके पास सॉलिड स्टेट रहती है, लिक्विड स्टेट रहती है, तो चेंज ऑफ स्टेट में हमारे पास जो रहता है वो मेल्टिंग। जब आप सॉलिड से लिक्विड बनाते हो उसको हम बोलते हैं मेल्टिंग, ठीक है। और जब आप लिक्विड से सॉरी सॉलिड से लिक्विड से सॉलिड बनाओगे तो उसको हम फ्यूजन कह देंगे, ठीक है। लिक्विड से क्या बनाना है, सॉलिड बनाना है, तो उस प्रोसेस को नाम दिया जाता है फ्यूजन। फिर हम एक और फिनोमिना इसमें करते हैं, जब आप सॉलिड से सीधा क्या कर देते हो, गैस बना लेते हो, ठीक है। Solid state to vapour state without passing through the liquid state, इसको बोलते हैं हम सब्लिमेशन, ठीक है। इस फिनोमिना को नाम दिया जाता है सब्लिमेशन, ये भी आपने ध्यान में रखना है। फिर एक एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ कि अगर आप प्रेशर इंक्रीज करते हो तो आपका जो जो आपकी आइस है वो लो टेम्परेचर पे ही मेल्ट हो जाती है, ठीक है। तो आप melting of ice with pressure का एग्जांपल देखेंगे। यहाँ पे दो वुडन ब्लॉक लिए गए हैं। वुडन ब्लॉक में हम क्या करते हैं, ऊपर आइस का पीस रख देते हैं। मान लो आपने माइनस फाइव डिग्री इसका टेम्परेचर मेंटेन किया हुआ है, तो क्या होगा, जैसे आप इसके दोनों दोनों तरफ को मेटेलिक ब्लॉक्स रख लोगे, जैसे मान लो यहाँ फाइव के जी फाइव के जी लिए गए हैं और इसके ऊपर मेटेलिक वायर डाल देते हो ऊपर से, तो ये वायर धीरे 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 नीचे की तरफ को चली जाएगी और नीचे से गिर जाएगी, लेकिन ये आइस ब्रेक नहीं होगी। तो ऐसा क्यों हुआ? इसका रीज़न इन्होंने कहा कि जैसे वायर आपके टॉप पे है तो ये क्या करेगी, हाई प्रेशर की वजह से माइनस फाइव डिग्री पे ही आइस को मेल्ट कर देगी, ठीक है। थोड़ा समझना है इसको। आइस कितने पे मेल्ट होती है, ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पे, लेकिन प्रेशर ने उसको माइनस फाइव डिग्री पे ही मेल्ट कर दिया। और जैसे जैसे वायर नीचे की तरफ जाती रहेगी आइस मेल्ट होती जाएगी, लेकिन जहाँ पे ऊपर, अब वायर से ऊपर वाला सरफेस क्या है, वो तो माइनस फाइव डिग्री पे ही है, तो जैसे जैसे प्रेशर हटता जाएगा वो जो क्यूब है वो दोबारा आइस बनता जाएगा और वायर नीचे जाती रहेगी और वो आइस बनता रहेगा। तो विदाउट कटिंग आपने आइस को एक्चुअल में तो कट किया लेकिन वो टूटेगी नहीं, वो दोबारा से आइस बन जाएगी। तो ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ कि प्रेशर से जहाँ जहाँ वायर जाती रहेगी प्रेशर से वो पॉइंट तो मेल्ट होता रहेगा, लेकिन जैसे जैसे ऊपर प्रेशर कम हो वापस ओरिजिनल नॉर्मल प्रेशर पे वो आ जाएगा आइस, तो दोबारा से फ्रीज हो जाएगा, ठीक है। और जहाँ जहाँ वायर जाती रहेगी वहाँ वहाँ वो हाई प्रेशर की वजह से मेल्ट होता जाएगा और लास्ट में वो नीचे गिर जाएगा, ठीक है। तो इस तरह के फिनोमिना को हम नाम देते हैं रेलीगेशन।
ठीक है। Phenomena of refreezing of ice is called religation. तो रीफ्रीजिंग ही हुई, प्रेशर ने उसको मेल्ट किया, लेकिन जैसे जैसे वायर नीचे गई वो दोबारा से रीफ्रीज हो गया, फिर और नीचे गई तो वहाँ पॉइंट पे रीफ्रीज हो गया, और इस तरह से फ्रीजिंग से आप मेल्टिंग कर रहे हो, फिर दोबारा से वो रीफ्रीज हो रहा है और आपका जो है वो वायर नीचे गिर जाएगा, ठीक है। तो इसको बोलते हैं हम melting of ice with pressure. आप हाई प्रेशर से लो टेम्परेचर पे भी आइस को मेल्ट कर सकते हो। तो आज के लिए बस इतना ही काफ़ी है।